3 महीने की मेहनत में ही रोप स्किपिंग में जीता goldmedal, अब नजरें अंतरराष्ट्रीय tournament पर। नमस्कार, मैं मीरा पांडे और आप देख रहे हैं the Khabardar news. Fit India movement skipping federation of India के द्वारा दिल्ली के तालकटोरा में संपन्न हुई इंडोर रोड स्किपिंग प्रतियोगिता में जबलपुर की बेटी ने मध्यप्रदेश का नाम रोशन किया। 12 साल की बुशरा ने सिर्फ 3 महीने की प्रैक्टिस में ही नेशनल में goldmedal जीता। क्लास 7 में पढ़ने वाली बुशरा ने दिल्ली में आयोजित हुए अंडर-14 अनलिमिटेड रोप स्किपिंग में गोल्ड जीता। बुशरा को उसकी कोच सरिता सिंह के अलावा उसके पिता भी खेल के लिए सपोर्ट करते आ रहे हैं। जबलपुर के वयोहार बाग कन्याशाला स्कूल में पढ़ने वाली 12 साल की बुशरा ने जिला स्तरीय प्रतियोगिता में गोल्ड स्टेट में गोल्ड जीतने के बाद दिल्ली में भी स्वर्ण पदक जीता है। करीब 3 माह पूर्व बुशरा ने अपने स्कूल में पढ़ने वाली लड़कियों को रोप स्किपिंग करते हुए देखा था। उसके बाद बुशरा को परिवार वालों का भी सपोर्ट मिला। कोच सरिता सिंह का साथ बुशरा को लगातार मिलता गया और वह प्रैक्टिस करती चली गई। आखिरकार पहले नेशनल tournament जो कि दिल्ली में आयोजित हुआ, उसमें नेशनल रोप स्किपिंग चैंपियनशिप में goldmedal जीता। बुशरा अब अंतर्राष्ट्रीय रोप स्किपिंग चैंपियनशिप की तैयारी में जुट गई हैं। दिल्ली के तालकटोरा में आयोजित हुए राष्ट्रीय रोप स्किपिंग प्रतियोगिता में 19 राज्यों के 900 छात्रों ने भाग लिया। प्रतियोगिता में सर्वाधिक पुरस्कार दिल्ली से जीते मध्यप्रदेश दूसरे नंबर पर रहा। जबलपुर से 8 खिलाड़ियों ने मेडल जीता है, जिसमें से बुशरा भी हैं। जबलपुर में आयोजित हुए रोप स्किपिंग प्रतियोगिता में जिला स्तर पर बुशरा ने 30 सेकंड लगातार स्किपिंग कर गोल्ड जीता। इसके बाद फिर भोपाल में आयोजित हुई रोप स्किपिंग में गोल्ड जीतने के बाद दिल्ली में स्पीड स्प्रिंट रिले अनलिमिटेड प्रतियोगिता में गोल्ड जीता। रोप स्किपिंग सिर्फ एक खेल ही नहीं बल्कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए एक बेहतर एक्सरसाइज भी है। जानकार बताते हैं कि रोप स्किपिंग करने से हृदय क्षमता को बढ़ाया जा सकता है। रोप स्किपिंग करने से ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा रहता है। रोप स्किपिंग शरीर में मौजूद अतिरिक्त कैलोरी को भी बर्न करने में मदद मिलती है। बने रहें द khabardar news के साथ। धन्यवाद।